Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे, अगर पति पत्नी के बीच आपस में प्रेम न हो तो पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ाने के कुछ उपाय हम आज बताएंगे आपको। दाम्पत्य जीवन में ज़्यादा परेशानी आए तो पत्नी को शुक्रवार के दिन दुर्गा सप्तशती के चौथे अध्याय का पाठ करना चाहिए। अगर पति परेशान है अपने दाम्पत्य जीवन से तो शुक्रवार के दिन दुर्गा सप्तशती के पांचवें अध्याय का पाठ करना चाहिए। दोस्तों, आपसी प्रेम बढ़ाने के लिए गुलाबी रंग जितना गाढ़ा होता है उतना ही नज़दीकियां बढ़ती है। दोस्तों, प्रेम को बेहतर बनाने के लिए गुलाबी रंग का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे पर्दा, चादर, कपड़े, दीवार, यह सब गुलाबी रंग से अपने दीवार को, जिस बेडरूम में आप सो रहे हैं उसको गुलाबी रंग से कलर करावें, गुलाबी रंग के कपड़े पहने, गुलाबी रंग का उपहार भी दे सकते हैं। इससे भी दाम्पत्य जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है। दोस्तों, एक उपाय और बताएंगे। हल्दी का साबुत गांठ बृहस्पतिवार से संबंध रखती है। जो हल्दी का साबुत गांठ होती है वो बृहस्पतिवार से संबंध रखती है। बृहस्पतिवार के दिन सात साबुत हल्दी गांठ लें, पीले धागे में बांधें और अपने दाएं हाथ पर लेकर के सात बार भगवान विष्णु का यह मंत्र पढ़ें, ओम नमः भगवते वासुदेवाय, ओम नमः भगवते वासुदेवाय। फिर इन हल्दी के गांठों को भगवान विष्णु के मंदिर में अर्पित कर दें। ऐसा करने से दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। जिस घर में नारी का सम्मान होता है वहाँ लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, प्रेम संबंध को जोड़ने के लिए बादाम और शहद या बादाम या मिश्री का उपहार देना बहुत ही लाभकारी होता है। दोस्तों, पति पत्नी के बीच संबंध को बेहतर बनाए रखने के लिए एक दूसरे को बादाम खिलाना चाहिए। इससे पति पत्नी के बीच मधुरता आती है। बादाम निगले न, ये ध्यान दें कि उसको निगले न, चबा चबा कर के ही खाना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान देना चाहिए। अगर चबा चबा करके नहीं खाते हैं तो आपके वाणी में कठोरता आएगी। अगर पति के अच्छे पुण्य हैं, अच्छे कर्म हैं तो पत्नी अच्छी मिलती है। अगर पत्नी के अच्छे पुण्य हैं, अच्छे कर्म हैं तो पति अच्छा मिलता है। दोस्तों, एक उपाय और बताएंगे। संतरा और लीची प्रेम बढ़ाने वाले फल हैं।
आमतौर पर ये फल शुक्र और चंद्र को मजबूत करता है। इन फलों को खाना चाहिए। दाम्पत्य को लीची जरूर खानी चाहिए। प्रेम संबंधों में संतरा उपहार दें, परंतु लीची कभी उपहार नहीं देनी चाहिए, इस बात का ध्यान दें। दोस्तों, दाहिने हाथ में पति को चांदी का काड़ा और बाएं हाथ में पत्नी को चांदी का काड़ा शुक्रवार के दिन शाम को महालक्ष्मी के मंदिर में पति पत्नी को एक साथ जाकर के धारण करना चाहिए। इससे पति पत्नी के बीच मधुरता आती है, संबंध मजबूत होते हैं। दोस्तों, वास्तु एक्सपर्ट के मुताबिक शादीशुदा दंपति को दक्षिण दिशा में सिर और पैर उत्तर दिशा में करके सोना चाहिए। इस बात का आप विशेष ध्यान ध्यान दें। ये छोटी-छोटी बातों को करके अपनी रिश्ते को आप मजबूत बना सकते हैं। पति पत्नी को लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। लड़ाई झगड़ा करने से प्यार में कमी आती है। पति पत्नी को एक दूसरे का कहना मानना चाहिए। हस्बैंड वाइफ का रिलेशन बहुत ही पवित्र होता है। दोस्तों, पवित्र पति पत्नी का रिलेशन बहुत ही पवित्र होता है, इसको आप बेहतर बनाएं। रजनीगंधा का फूल प्रेम का अद्भुत प्रतीक माना जाता है। इन फूलों को देने से संबंध मजबूत होते हैं। इन फूलों को प्लास्टिक या किसी आवरण से ढक करके नहीं देना चाहिए। जीवन साथी को लाल फीते में बांध करके उपहार दें। बेडरूम में भी रजनीगंधा का फूल आप रख सकते हैं या अपने जीवन साथी को अगर दे रहे हैं तो लाल फीते से बांध करके उपहार स्वरूप दे सकते हैं। दोस्तों, प्रेम में बाधा आ रही है, एक शीशी में शहद, एक बादाम डुबा करके रख दें। एक शीशी शहद ले लें, उसमें एक बादाम डुबा करके और उसे रख देना चाहिए। इससे भी प्रेम संबंध मजबूत होते हैं। गुलाब का फूल, गुलाब का फूल दोस्तों प्रेम का प्रतीक माना जाता है। प्रेम असफल होने पर दो लाल गुलाब के फूल शुक्रवार के दिन लक्ष्मी नारायण मंदिर में आप जरूर अर्पण करना चाहिए। और एक बात और बताना चाहूँगा दोस्तों, साबूदाने की खीर बनाएं, उसमें चीनी के जगह या शक्कर के जगह साबूदाने की खीर में मिश्री मिलाएं और पति पत्नी एक दूसरे को खिलाएं। दोस्तों, चाहें तो आप अपने घर के पूरे सदस्यों को भी खिला सकते हैं, इससे आपके प्रेम में मधुरता आएगी। स्वास्तिक का निशान, अगर उनका अपने पति का व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है तो आप स्वास्तिक का निशान उनके कार्य क्षेत्र में या घर के पूजा स्थान पर उनसे बनवावें। इससे भी उनका कार्य क्षेत्र में और उनके व्यवसाय में लाभ मिलेगा। दोस्तों, यह थी कुछ जानकारी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।